अगर आप बिएस फोर गाड़ी के मालिक हैं और आपने अब तक अपने गाली का रेजिश्टेशन नहीं कराया है तो इसके लिए भारत सरकार के परिवहन विभाग द्वारा रेजिश्टेशन की अंतिमती थी 31 मार्च 2020 निर्धा की गई है तै तीथी तक अगर आप अपनी गाली का रेजिश्टेशन नहीं करवाते हैं तो आपकी गाली बेकार हो जाएगी क्योंकि भारत में एक अप्रेल 2020 से भारत स्टेश 6 यानि BS 6 उत्सरजन नियम लागू हो जाएंगे अब आपके दिमाग में ये सवा जरूर उठ रहे होंगे कि BS 4 क्या होता है और क्यों रेजिश्टेशन नहीं होने पर गारी बेकार हो जाएगी तो चलिए इसे भी जान लेते हैं भारत देश में वाहनों के इंजन से निकलने वाले परदूशन या फिर विसेले धुएं को BS मानक के रूप में रखा जाता है सीधी भासा में समझा जाए तो BS के आगे जितने बड़े अंक लगेंगे उसे उतना कम परदूशन उत्तरजन करने वाला वाहन समझा जाएगा जैसे भारत में पहले BS2, BS3 वाले वाहन चलते थे इसके बाद BS4 आया यानि BS4 टाइप के इंजन वाले वाहन से और BS2, BS3 की तुलना में कम परदूशन उस सरजित होते हैं इसे केंद्रिय परदूशन नियंतरन बोड़ द्वारा तैग किया जाता है ऐसे में अब बढ़ते टेकनलोजी के कारण BS6 मानक वाले इंजन आ गये हैं यानि परदूशन और भी कम होंगे ऐसे मानक वाले वाहन अब भारत की सडकों पर दोड़ लगाएंगी हमारी बात अगर आपको समझ में आ गई हो तो बगए रजिस्ट्रेशन वाले BS4 इंजन वाली अपनी गाड़ी को 31 मार्च तक रजिस्ट्रेशन करवाले ताकि आपके गाड़ी घर के किसी कोने में बेकार न पड़ी रह जाए